कि विवाद से विश्वास इसी महीम को हम आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो के मात्यम से यह जानने का प्रेतन करेंगे कि कोन कोन स्कीम का लाव उठा सकते हैं कोन लोग इस स्कीम को ओप्ट कर सकते हैं? कोन लोग इस स्कीम की डाय में नहीं आते हैं ? तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम यह जानने का प्रेस्थम करेंगे की हूँ इस एपिलेंट एज पर दी ट्रेक्ट टक्स विवाद से विश्वाशक 2020 एपिलेंट इस दिफाइन इन सेक्शन टू हपक्लोज वन section 2 subsection 1 it define appellant as a person that means a person that means any individual HUF partnership firm company LLP local authority cooperative society body of individual association of person artificial judicial person anyone can open this scheme in whose case an appeal or writ petition or special leave petition has been filed either by appellant himself or by income tax authority or both before an appellate form and such appeal or petition is pending as own specified date and specified date in this case is 31st january 2020 दोस्तों दो condition आपने अपील फाइल की होनी चाहिए किसी अपिलेट फोर्म में और यह अपील पेंडिंग होनी चाहिए एज उन स्पेसिफाइग डेट जो 31st january 2020 अगली क्रेस एक पर्सन इन हुस केस एन ओर्डर हैज बीन पास्ट बाइए असेसिंग और पास्ट कर दिया है या ओर्डर हैज बीन पास्ट बाइए कमिशनर अपी और अपिलेट टर्ब्यूनल और विए पर्डर प्रडर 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 बीन और बिफोल बी स्पेसिफाइग डेट अड तो नोट की हिए बार में अवेंडमेंट में टाया ताइम लिमित फोर फाइल एन अपील और स्पेशल बीपर्टिशन अगेंस्ट हज ओडर बाइपर्सन हैज नोट एक्सपाइड एर ओन डेट यानि यह अमेंडमेंट आई हाद दोफ्तों पांच फ़वरी के बाद जब बजब बिल प्रपोज किया गया उसके बाद अमेंडमेंट बारा फवरी को प्रपोज की इसमें यह बताया गया कि ऐसे अबी केसिस जिस आपर टाइम लिमिट ओफ फाइलिंग ऑफ अपील है नोट यह अट अप्सपाइड के आलसो लिजीबल यहां पर दाइरह बढ़ाने की कोशिश की कुछ और अमेंटमेंट कीगी जो मैं अफिर से करता हूं एक पर संब्सक्षान विफोर डिस्प्यूट र इंकम टेक्सक्ट नैंटी सिक्षिवन एंड डिस्प्यूट रेजूलुशन पैनल हैं नोट इसूट इसूट एनी डिरेक्शन ओन और बिफोर दी स्पैसिफाइड दे मैंने अपना के किया है डियापी के पास और डियापी ने अभी कोई डिरेक्शन असेसिंग ओफिकर को इसके लिए इशू नहीं कि इसी संदर्ब में एक और केस है एक पर्सन इन फूस के इस्प्यूट रेजिलूशन है इसूट डिरेक्शन अंडर हब शेक्शन फाइफ और सेक्शन बन पॉर्टीफोर सी ओफिंकम टेक्शेक्ट अंड असेसिंग ओफिसर हैं नोट पास्ट ए पाइनल ओडर पास्ट नहीं किया है जोन स्पेसिफाइड डेट इवन दन इसकेश इस इलिजिबल फोर विवाद से निश्वर वन अनादर केस ए पर्सन वह फाइड एप्लिकेशन फोर रिविजन अंडर सेक्शन 264 विंकम टेक्शेक्ट अंड सच अप्लिकेशन इस मिश्वर के पास और वह एप्लिकेशन एजन स्पेसिफाइड डेट पेंडिंग है वह भी इस विवाद से विश्वास के लिए जा सकता है एक और अमेंट्मेंट आई जो सेक्शन 9 के जरिए आई जिस में नहीं नहीं कहा कि ऐसे सभी केशिष एसे सभी केशिष जिन में सर् 132 और 132 ए और डिस्प्यूटिट टेक्स फाइफ करोड रुपीज से एकसीड नहीं यहां पर डिस्प्यूटिट टेक्स का अमाउन पांच करोड रुपे से ज्यादा नहीं है वो केसी भी विवाद से विश्वास के लिए अब अलिजिबल है अमेंडिट आने के बात प्रं क्याता है कि डिस्प्यूटिट टेक्स पांच करोड रुपे से ज्यादा नहीं होना चाहिए लेकिन डिपार्टमेंट ने जो फैक इशू किये हैं चार मार्च को 55 को सेट आया है उस पे उन्होंने क्लैरिफाई किया है सर्च केसिस के केस में यह पांच करोड की जो लिमिट साल जिनमें पांच करोड से ज्यादा और तीन साल एसे जिनमें विश्वास के लिए जाब आ confidential नहीं है नहीं को कौन-कौन लोग eligible है कौन-कौन से लोग eligible नहीं है इसके लिए मैंने कोश्चनर बनाया है और उसके जरीए आपको मैं बताना चाहूंगा पहला आपील्स पेंडिंग विद सी इटी अपी अपेले टर्बूनर हाई कोट और सुप्रीम कोट और डी आपी एज ओन तो फॉट्टी फॉट्ट जनरी 2020 और प्रफिजिवल और अलिजिवल ऐसे सब्सेक्शन टू और सब्सेक्शन वन में स्टडी कर चुके हैं सेकिंड रैक्टिफिकेशन एप्लिकेशन इपेंडिंग विद एयों अंडर सेक्शन 154 ओफ इंकम टैसे निटिसिवन आपने असेसि एसे कीसिष हिय पाइब पामर lazy sv separate । यदि प्रफिकेशन आपी रैक्शन एपान हिसै कैसिषे यदिफिकेशन एप एम टार शकुंसें टरैकिशन एप्लिकेशन आपलिटियों इप्लिकेशने आप्लिकेशन एप 10 Sec shade जब आपकिसे भी इस अपिलिए तैजन फिर रएल्य हब बेलेट छो एक अपकिसे लोग्वारि देने अक्ड के लिए जिए हैं अब देर लिए चीजिते लिए⁗ के लिग वेग दिएषि मैं अपर मैं अपने अपर यंग लिए हैं लिएकारगी के लिए लग्यार शावर्ट yet you can file you can file or opt vivaatshli vivaash mishwas in this case come to the situation number four appeal has been filed before the specified date with an application of condonation of delay and date of hearing of condoning delay has been fixed after the specified date say on 15th february application pehle file ki hui thi condonation of hearing ki date laghi se 15th february or condonation application ko reject कर दिया तो ऐसे cases में क्या appeal pending थी मेरे इसाब से यहां पर appeal pending थी क्योंकि आज के समय में appeal online file होती है form no.35 online file होता है और उसके में आपको सब्सक्राइब करते ही मिल जाता है चाहिए कंडonation of hearing की date लगी है या नहीं लगी है लेकिन दोस्तों मैं से request करूंगा कि जब वो अगला fact लेके आए इस बात को clarify करे कि अगर कंडonation of delay की application CIT appeal दोड़ा नकाल दी जाती है तो का वो cases eligible होंगे या नहीं होंगे still that as per my opinion and understanding it is allowed next revision application is to be filed date under section 264 income tax act on specified date इस टू भी वाइड अससी सोच रहा है कि 244 में मैं को revision application file कर देनी चाहिए क्योंकि that order is perjudicial to the assessi perjudicial to the interest of assessi लेकिन revision application file करने का time section 264 में आपको पता है कि एक साल है लेकिन वो कहता है कि मैं specified date के बाद order file कर देता हूं यह मैंने अभी तक नहीं file किया है मैंने करना है तो क्या यह pending appeal मानी जाएगी दोस्तों मैं फिर पताना जाहूंगा income tax act में there is difference there is a huge difference between revision and appeal revision cannot be had to be appealed hence the extended time period is applicable only for appeals the period where the time period for filing the appeal is not yet expired by the amended act is applicable only for appeals not to the revision please note that it is the extended period is not applicable for revision under section 264 next is we watch a wishwa scheme is available for cases pending for authority of advanced ruling my answer is straightforward no authority for advanced ruling is again not a appellate authority it is giving the his opinion for advanced ruling it is not deciding the quantum or any other things hence the our cases pending with the authority of advanced ruling are not eligible for vivaat se wishwaas दोफ्तों इस वीडियो के मद्दिन से मैंने आपको कुछ circumstances बताने चाहिए कि कौन लोग विवात से विश्वास के लिए eligible हैं और कौन लोग विवात से विवात से विश्वास के लिए eligible नहीं हैं ऐसे कुछ लोग जो विवात से विश्वास के लिए eligible नहीं हैं ऐसे section 9 of that text विवात से विश्वास वाक 2020 में बताएगी हैं उन लोगों के बारे में कौन-कौन से लोग जो शुरू से ही इनलिजिबल है जो विवाद के विश्वास में जाई नहीं सकते वह हम अगले वीडियो के मात्यम से आप से जानने का प्रित्म करेंगे मुझे उम्मीद है कि मेरे दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लग टोस्तों लेजिबल से जाए ऴूर स हो जो कैंगे लोगों को तो करद अभिटा और कि आ लोगाद अर। दो भीडियो झाल झाल